आज का हमारा क्वेश्चन है if P n comma four is equal to thirty n comma two find n. इस क्वेश्चन में थोड़ा सा यहाँ पे कुछ मिसप्रिंट लग रहा है। यहाँ पे थर्टी एन टू लिखा है तो कहीं ना कहीं पी लिखा होना चाहिए था। मान लेते हैं यहाँ पे पी है, तो हम अपने क्वेश्चन में यहाँ पी मानकर इसे सॉल्व करेंगे क्योंकि बुक में कहीं मिसप्रिंट हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पी एन फोर का मतलब क्या है? एन फैक्टोरियल और नीचे एन माइनस फोर फैक्टोरियल। तो जब भी ऐसा लिखा हो पी एन फोर, इसका मतलब एन फैक्टोरियल ऊपर आएगा और एन माइनस फोर फैक्टोरियल नीचे डिवाइड में आएगा, is equal to thirty. P N two लिखा हुआ है तो इसे हम लिखेंगे, देखिए एन फैक्टोरियल और डिवाइड में एन माइनस टू फैक्टोरियल, इस तरह से। तो इसे हम सॉल्व करके यहां से देखिए एन निकाल लेंगे। एन फैक्टोरियल से एन फैक्टोरियल कैंसिल कर देते हैं। One by n minus four factorial is equal to thirty n minus two factorial. N minus four और एन माइनस टू फैक्टोरियल, इन दोनों में से जब फैक्टोरियल का निशान आप ऐसे भी डाल सकते हैं जैसे मैंने नहीं डाला है। अभी तक हम फैक्टोरियल का निशान ऐसे बनाते रहे हैं ना, ऐसे इससे। तो आप चाहे ये एल सा दिखाएं, ये भी फैक्टोरियल है, या आप उल्टा आई ऐसे, ये भी फैक्टोरियल ही है। तो इस क्वेश्चन में फैक्टोरियल को मैं इस तरह से बना रहा हूं, तो आपको कंफ्यूजन नहीं लानी अपने माइंड में बिल्कुल भी किसी तरह की। तो n minus four n minus two, तो इन दोनों में से बड़ा कौन है? देखिए एन माइनस टू बड़ा है, जो बड़ा होगा उसे आप ओपन कर देंगे। तो n minus four factorial, n minus two है तो इसे ओपन करते हैं, n minus two, n minus three, n minus four factorial. तो इस फैक्टोरियल को ऐसे लिख रहा हूं मैं इस बार। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये एन माइनस फोर और ये एन माइनस फोर कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा वन बाय वन। अच्छा कैंसिल कैसे हो रहा है? डिवाइड होके कैंसिल हो रहा है ये ऐसे। ये यहाँ पे ये चीज़ यहाँ पे जाएगी डिवाइड, ये डिवाइड में जो थी यहाँ पे मल्टीप्लाई में जाएगी और फिर ऐसे कैंसिल किया मैंने। तो यहाँ पे शॉर्टकट या फिर एक स्टेप बचा लिया हमने, सीधा यहीं पे कैंसिल कर दिया। एक्चुअल में हो क्या रहा है, ये चीज़ यहाँ पे जा रही है ऊपर और फिर ऐसे डिवीजन की वजह से कैंसिल हो रही है। Thirty n minus two n minus three, इसे यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं हम। तो वन के साथ n minus two n minus three is equal to thirty.
वन के साथ किसी को मल्टीप्लाई करें या ना करें हम, एक ही बात है। तो इस तरह से देखिए हमारे पास ये इक्वेशन बन गई, यहाँ से हम आसानी से एन को निकाल सकते हैं। अच्छा, एन को हम कैसे निकालेंगे, या तो आप ऐसे सोच लीजिए, देखिए यहाँ पे हमारे पास जो ये वैल्यू थी फोर, तो एन की वैल्यू फोर या फोर से बड़ी ही होगी। तो आप एक बार यहाँ फोर पुट कीजिए, फोर यहाँ पुट करेंगे तो फोर माइनस टू टू बनेगा, फोर माइनस थ्री वन बनेगा। तो जब आप यहाँ पे एन की वैल्यू फोर पुट करेंगे तो आंसर थर्टी नहीं आएगा। फाइव पुट करके देख लीजिए आंसर थर्टी आ रहा है कि नहीं आ रहा। एक बार एन की जगह सिक्स पुट कर लीजिए, देख लीजिए आंसर थर्टी आ रहा है कि नहीं आ रहा। एक बार सेवन, एक बार एट, इस तरह से। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं सॉल्व, ऐसे भी आपको एन की वैल्यू मिल जाएगी। या फिर आप क्या कीजिए, दूसरा तरीका क्या है आपके पास कि इसको इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो पहले एन को एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एन स्क्वायर बनेगा, फिर एन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री एन, इस माइनस टू को एन से मल्टीप्लाई करेंगे minus two n, minus two को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे plus six is equal to thirty. तो ये n square minus three n minus two n कितना हो जाएगा, minus five n plus six is equal to thirty. इस थर्टी को इधर ले आते हैं, तो इस थर्टी को इधर ले आएंगे तो हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी n square minus five n plus six, इधर आके minus thirty is equal to zero, minus twenty four. तो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेंगे by splitting the middle term. तो यहाँ पे आप कुछ मान लीजिए वन है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो मतलब कुछ और नहीं मानना, सिर्फ वन ही मानना है यहाँ पे। तो फर्स्ट नंबर और लास्ट नंबर को मल्टीप्लाई कीजिए। तो फर्स्ट और लास्ट को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं यानी कि वन और माइनस ट्वेंटी फोर, तो आंसर आता है माइनस का ट्वेंटी फोर। तो आपको दो नंबर सोचने इनको मल्टीप्लाई करके माइनस ट्वेंटी फोर आए, प्लस या माइनस करके माइनस का फाइव आए। तो दो नंबर हमने सोच लिए, एक तो हो गया हमारे पास एट माइनस का और प्लस का थ्री, तो माइनस एट और प्लस थ्री, जब इनको हम माइनस करेंगे, प्लस करेंगे देखिए तो माइनस फाइव आएगा, ये वाली वैल्यू, बीच वाली वैल्यू, और जब इनको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाली वैल्यू भी आ जाएगी। तो इस तरह से आपको ये काफ़ी बार बताया गया, तो आपको ये आ जाना चाहिए अब तक। तो बीच वाली इस वैल्यू को मिडिल वैल्यू को स्प्लिट कर देंगे माइनस एट एन और प्लस थ्री एन लिख कर। अब इनमें से कॉमन निकाल लीजिए, तो एन स्क्वायर और एन में से कॉमन आ जाएगा एन, यहाँ पे एन माइनस एट, थ्री एन और माइनस ट्वेंटी फोर, इसमें से कॉमन क्या आएगा, तो ट्वेंटी फोर का मतलब थ्री मल्टीप्लाई एट, तो यहाँ भी देखिए थ्री है और यहाँ भी थ्री है, तो ये थ्री कॉमन ले लेंगे हम। ये थ्री यहाँ पे आ चुका है तो अंदर क्या बचेगा, सिर्फ एन माइनस ये थ्री यहाँ बाहर आ चुका है तो यहाँ क्या बचेगा, सिर्फ eight is equal to zero. इसके बाद इसको लिखते हैं, यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में दोनों अगर सेम है तो मतलब हमने सही किया है, तो n minus eight is equal to zero या फिर एन प्लस थ्री, ये जो है ना ब्रैकेट के बाहर जो नज़र आ रहे हैं इनको एक बार लिख लीजिए, तो n plus three is equal to zero. बस इसे सॉल्व कर लेते हैं, तो एन इज इक्वल टू आ जाएगा ज़ीरो प्लस एट, या फिर इस थ्री को इधर ले जाइए तो n is equal to zero minus three, तो एन आ गया इज इक्वल टू हमारे पास एट, या फिर एन की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस थ्री। एन की वैल्यू नेगेटिव नहीं हो सकती तो ये वाला आंसर नहीं होगा, तो आंसर इसका कौन सा होगा फिर ये वाला। तो इस तरह से हमारे पास देखिए n is equal to eight, ये फाइनल आंसर होगा। मान लीजिए यही वैल्यू अगर प्लस थ्री भी आती तब भी इसका आंसर ये नहीं होता, क्योंकि n की वैल्यू जो हमारा ये r होता है, जो ये कॉमा के बाद होता है ये r होता है, तो n की वैल्यू इससे बड़ी या इसके इक्वल होनी चाहिए। तो अगर हमारा यहाँ पे n की वैल्यू जैसे मैं कह रहा हूँ प्लस थ्री भी होता तब भी हम उसे निग्लेक्ट कर देते, वो आंसर नहीं होता, क्योंकि n की वैल्यू r हमारा फोर दे रखा है क्वेश्चन में, तो n की वैल्यू फोर या फोर से बड़ी ही आएगी, उससे छोटी नहीं आएगी। तो इस तरह से इसका आंसर देखिए n is equal to eight बन जाता है।